गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Kundu Classes. स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ की बुक है Hornbill, उसका chapter 1 the portrait of a lady के बारे में। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर को लिखा है एक बहुत ही फेमस इंडियन राइटर ने जिनका नाम है khuswant singh. तो स्टूडेंट्स, आज हम इस चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं। पूरा चैप्टर समझने के लिए पूरी वीडियो देखिएगा स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, देखते हैं इस चैप्टर में क्या दिया गया है। जैसे कि नाम से क्लियर है, the portrait of a lady. तो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर के अंदर जो राइटर हैं khuswant singh, वो एक लेडी के बारे में हमें बताने वाले हैं। और वो जो लेडी है वो इस चैप्टर में वो कौन है स्टूडेंट्स? khuswant singh की ग्रैंड मदर हैं। तो इस पूरे चैप्टर में जो khuswant singh और उनकी जो दादी जी हैं उनके बीच में किस तरीके का रिलेशनशिप रहा है, है ना, किन किन फेजेस से उनकी जो रिलेशनशिप गुजरी है स्टूडेंट्स, वो बताया गया है। तो स्टूडेंट्स देखते हैं आगे इस चैप्टर में आगे क्या दिया गया है। तो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हम डिटेल में जाएँ उससे पहले हम जरा दादी की जो थोड़ा सा दादी के बारे में देख लेते हैं। जो khuswant singh की जो दादी जी हैं वो कैसी हैं। तो सबसे पहले students, she was short and fat and slightly bent. जो khuswant singh की जो दादी हैं स्टूडेंट्स, वो क्या है, उनकी हाइट कम थी, थोड़ी मोटी सी थी और क्या है, आगे से थोड़ी सी झुकी हुई थी। और स्टूडेंट्स, उनका जो फेस है, उनका जो विशाज है, उस पर सेरेनिटी, उसमें शांति नजर आती है। मतलब चेहरे पर एक ऐसी शांति है जिस शांति को देखकर ऑथर को विंटर लैंडस्केप याद आता है। स्टूडेंट्स, आपने सर्दियों में देखा होगा कि पहाड़ों पे अगर हम देखें तो सर्दियों में स्टूडेंट्स वहां बर्फ की सफेद चादर छा जाती है और हर तरफ शांति ही शांति नजर आती है। तो स्टूडेंट्स, ऑथर उस शांति का डिस्क्रिप्शन, उस शां-, उस शांति को कंपेयर करता है जो उसकी दादी माँ के चेहरे पर जो शांति है उस चीज से। स्टूडेंट्स, जो दादी जी हैं, she hobbled, hobbled मतलब होता है स्टूडेंट्स लंगड़ा कर चलना। जो उसकी दादी जी हैं पूरे घर में लंगड़ा के चलती हैं। एक उनका हाथ स्टूडेंट्स उनकी वेस्ट पे होता है, वेस्ट मतलब होता है स्टूडेंट्स कमर पे, और दूसरा स्टूडेंट्स आप कहोगे कि सर कमर पे हाथ क्यों रहता है, to balance her stoop. Stoop होता है स्टूडेंट्स कुबड़। दादी जी के जो पीछे आपने you know Ramayan में मंत्रा नाम का एक करेक्टर था, एक लेडी थी, तो वो थोड़ा सा झुकी बेंट थी और उनको कुबड़ निकला हुआ था। दादी जी के भी कुछ ऐसा ही है, कुबड़ सा निकला हुआ है, तो वो अपनी बॉडी को, उस कुबड़ को क्या है, बैलेंस करने के लिए एक हाथ तो उनका हमेशा अपनी कमर पे रहता है और दूसरे हाथ में स्टूडेंट्स दादी के हमेशा आपको क्या है, एक रोजरी नजर आएगी। रोजरी मतलब होता है स्टूडेंट्स माला, ठीक है। आपने स्टूडेंट्स, भारतीय जो बड़े बुजुर्ग हैं, हमारे दादा दादी होते हैं स्टूडेंट्स, वो जनरली क्या है, उनके हाथ में माला होती है। आपने देखा होगा एक रुद्राक्ष की माला होती है या एक अलग टाइप की माला होती है जिसको, जिसकी बीड्स को, बीड्स मतलब होता है स्टूडेंट्स मोती, उनके उन मणियों को या मोतियों को वो हमेशा चलाते रहते हैं, है ना, राम नाम लेते रहते हैं। तो इस तरीके से जो khuswant singh की दादी हैं उनके हाथ में हमेशा एक माला रहती है, ठीक है, और दूसरा हाथ हमेशा उनकी कहाँ है, कमर पे रहता है स्टूडेंट्स। अब जो दादी जी हैं, she was not beautiful in the worldly sense but inwardly beautiful. जो दादी जी हैं वो हमेशा क्या है, बाहर से देखें, अगर हम फिजिकल डिस्क्रिप्शन की बात करें तो स्टूडेंट्स दादी जी सुंदर नहीं थी, लेकिन जो है अंदर से इनवर्ड जो है इनवर्डली वो काफी ब्यूटीफुल थी, ऑथर कहता है। और स्टूडेंट्स ऑथर इस चैप्टर में ये भी कहता है कि भाई उसको मतलब वो पिछले 20 साल से वो दादी जी को देख रहा है कि बिल्कुल वो इस सेम एज पर पिछले 20 सालों से हैं, और दादी जी इतनी बूढ़ी हैं स्टूडेंट्स, इतनी बूढ़ी हैं कि ऐसा लगता है कि मानो और बूढ़ी हो ही नहीं सकती हैं। ठीक है, मतलब कह रहा, मतलब ऑथर देख रहा है पिछले 20 साल से, अरे भाई दादी में तो कोई चेंज आता ही नहीं है, है ना, जैसी बूढ़ी दादी पहले थी अब भी वैसी है। ठीक है स्टूडेंट्स, उनके जो बाल हैं उनको वो सिल्वर लॉक्स कहता है। आप जानते हो जब सफेद और काले बाल मिक्स हो जाते हैं तो वो सिल्वर कलर से के नजर आने लग जाते हैं, या हल्के हल्के जब सफेद हो जाते हैं तो उनके जो लॉक्स हैं, जो बाल हैं, वो silver locks, they scattered, scattered होता है स्टूडेंट्स बिखरना, ओवर हर पेल फेस। उनका जो चेहरा है स्टूडेंट्स कैसा है, पीला चेहरा है। और दादी जी स्टूडेंट्स कैसी हैं, एक रिलीजियस लेडी हैं और एक ऑर्थोडॉक्स लेडी हैं। ऑर्थोडॉक्स को स्टूडेंट्स हम हिंदी में कहते हैं कट्टरपंथी, जो मतलब अपने पुराने रीति रिवाजों में क्या है, जो बहुत स्ट्रांगली बिलीव करती हैं, इस तरीके की वो लेडी हैं, कंजर्वेटिव हैं और ट्रेडिशनल हैं, पुरानी परंपराओं को मानने वाली हैं। And she was an epitome of serenity and tranquillity. Tranquillity होता है स्टूडेंट्स शांति, सेरेनिटी ऊपर आ चुका है, इसका मतलब भी शांति होता है। तो वो क्या है, शांति का प्रतीक ऑथर उनको कहता है कि मतलब बहुत शांत रहती हैं। She is truly a pen portrait of the grandmother. मतलब जैसे हम कहेंगे ना कि इंडियन घरों में किस तरीके की दादी होती है, बिल्कुल वैसी ही दादी हैं। कैसी हैं, काइंड हैं, अंडरस्टैंडिंग हैं, केयरिंग हैं, और स्टूडेंट्स उनका अपने इमोशंस पे क्या है, बहुत ज्यादा कंट्रोल है। ठीक है, मतलब चेहरे पर जो, जो भाव हैं वो ज्यादा वो व्यक्त नहीं करती हैं। और बेनिवोलेंट है, बेनिवोलेंट होता है स्टूडेंट्स काइंड, दयालु हैं और रिजर्व्ड हैं। ऐसा नहीं कि हर किसी से घुल मिल जाते हैं, नहीं, ठीक है। और स्टूडेंट्स उनकी जो अप्रोच है, जीवन को जो देखने का नजरिया है, वो काफी रियलिस्टिक है और प्रैक्टिकल उनकी अप्रोच है स्टूडेंट्स, और बहुत स्ट्रांग उनकी विल पावर है, ठीक है, मजबूत इच्छा शक्ति की जो है इस लेडी में है, उनकी दादी जी में है। And she face the trials and tribulations of her life with courage. Students जीवन में, इनके जीवन में जितनी भी इन्होंने मुसीबतें, पीड़ा जो भी झेली है स्टूडेंट्स, इन्होंने कभी कंप्लेन नहीं किया है, है ना। उनको बिना किसी you know, uh, complaints के वो हमेशा उनको पूरे साहस के साथ झेला है इन्होंने। तो ऐसा इस चैप्टर में बताया गया है। इस तरीके की दादी जी, दादी जी थी हमारे khuswant singh की। अब जरा चैप्टर के अंदर थोड़ा डिटेल में चलते हैं स्टूडेंट्स। इस चैप्टर में अलग अलग you know मैंने बताया फेजेस बताए गए हैं khuswant singh और उनकी दादी जी के बीच के रिलेशनशिप के। तो जरा देखते हैं। तो सबसे पहला जो फेज है चैप्टर में बताया गया है कि khuswant singh और उसकी दादी वो गांव में रहते हैं। जो khuswant singh के स्टूडेंट जो पेरेंट्स हैं, they settled in a city. ये क्या है, शहर चले जाते हैं स्टूडेंट सेटल होने के लिए। तो ये khuswant singh को है ना इसकी दादी जी के साथ गांव में छोड़ जाते हैं। तो जो khuswant singh हैं और जो ग्रैंड मदर हैं, they were in the village. तो इन दोनों के बीच के स्टूडेंट जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज्यादा वार्म होती है यहाँ पे गांव के अंदर जो होते हैं।
ग्रैंड मदर क्या करती थी, she woke the author, she woke Khushwant Singh, सुबह जल्दी उठाती हैं स्टूडेंट्स उसको, उसको नहलाती हैं and got him ready for school, और स्टूडेंट स्कूल के लिए रेडी करती हैं। और स्टूडेंट जब इसको रेडी कर रही होती है ना, तो जो दादी जी हैं स्टूडेंट्स, इसको क्या है, कुछ गीत वगैरह जो है वो गाती हैं, कुछ प्रेयर वगैरह, इस उम्मीद में कि जो उसका जो ग्रैंडसन है वो सुन ले उस प्रेयर को और उसको याद कर ले, ठीक है। और students she gave him stale chapatis with butter and sugar for breakfast. Students आप देख सकते हैं इस तरीके से रोटियों के ऊपर बटर और क्या है शुगर लगाकर जो है खुशवंत सिंह को मॉर्निंग में क्या है स्टेल, स्टेल मतलब स्टूडेंट बासी, जो बासी जो रोटियां हैं वो खुशवंत सिंह की दादी उनको देती थी नाश्ते के रूप में, ब्रेकफास्ट के रूप में। उसके बाद दोनों के दोनों खुशवंत सिंह को उन्होंने नहला दिया, स्कूल के लिए रेडी कर दिया है, ठीक है, उनको खाना दे दिया है। अब दोनों के दोनों कहाँ जाते हैं, स्कूल जाते हैं students. Author studied the alphabets and grandmother would read scriptures. अब स्टूडेंट्स जब वो जाते हैं स्कूल में, वहां पे एक मंदिर में, तो क्या है जो खुशवंत सिंह है वो वहां पर अल्फाबेट सीखता है, ठीक है, आ, आ, ई, इस तरीके से वो सीखता होगा वहां पे। और जो उसकी दादी जी हैं वो वापस घर नहीं आती हैं, वो वहीं पर मंदिर के अंदर जाके बैठती हैं और वहां पर स्टूडेंट्स वो स्क्रिप्चर्स पढ़ती हैं। स्क्रिप्चर्स मतलब होता है स्टूडेंट्स धर्म, धर्म ग्रंथ, वेद हमारे पुराण वगैरह, ठीक है, गीता जो हमारी है धार्मिक पुस्तक, इस टाइप की जो पुस्तकें हैं उनमें बड़ा इंटरेस्ट है दादी जी का, तो दादी जी वहां पर ये सब चीजें पढ़ती हैं students. Both walked back home together, ठीक है, अब दोनों फिर वहां से जब दोनों का काम फिनिश हो जाता है वापस लौटते हैं। Grandmother fed the dogs with the stale chapatis, और रास्ते में स्टूडेंट्स इस तरीके से जो डॉग्स हैं वो जो है मिलते हैं खुशवंत सिंह की दादी जी को, तो रास्ते में वो जो बची हुई जो बासी रोटियां होती हैं वो खुशवंत सिंह की दादी उन कुत्तों को डाल देती है। और जो कुत्ते होते हैं स्टूडेंट्स वो फाइट करते हैं आपस में उन चपातीज के लिए। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स गांव में इनका जो है रिलेशनशिप चल रहा है। गांव में you know दादी अपने पोते को डेली उठाती हैं मॉर्निंग में, आप देख रहे हो, उनको नहलाती हैं धुलाती हैं, ठीक है, फिर स्कूल लेके जाती हैं। स्कूल जाने से पहले क्या है उनको एक स्टील चपातीज देती हैं जिसपे बटर और शुगर लगा होता है। उसके बाद स्कूल जाते हैं, वहां पे दादी जी जो है स्टूडेंट्स स्क्रिप्चर्स वगैरह पढ़ती हैं और हमारा ऑथर अल्फाबेट्स वगैरह सीखता है। और जब वहां से वो वापस निकलते तो रास्ते में क्या है कुत्तों को वो जो है स्टील चपातीज दादी जी खिलाती है। तो इस तरीके की लाइफ स्टूडेंट्स इनकी चल रही थी गाँव के अंदर। लेकिन फिर इनकी लाइफ में स्टूडेंट्स एक क्या आ जाता है, एक चेंज आ जाता है। क्या चेंज आ जाता है, जो ऑथर के जो पेरेंट्स हैं जब वो शहर में जब स्टूडेंट सेटल हो गए हैं तो वो दोनों को क्या है शहर बुला लेते हैं। तो ऑथर को यहाँ पर शहर में जब ऑथर आता है तो उसका एडमिशन हो जाता है एक ENGLISH मीडियम स्कूल में। स्टूडेंट्स देखिए इस ENGLISH मीडियम स्कूल में खुशवंत सिंह का एडमिशन उसके पेरेंट्स करवा देते हैं। तब स्टूडेंट्स जो दादी हैं वो अपने ग्रैंडसन को छोड़ने के लिए पैदल स्कूल में नहीं जाती हैं, ठीक है। Now Khushwant Singh went in a motor bus, ठीक है। स्कूल स्टूडेंट्स गांव में जो स्कूल है वो नजदीक होते हैं, लेकिन शहरों में क्या है स्टूडेंट्स जो है स्कूल दूर होते हैं। तो जो दादी जी हैं वो क्या है अपने बेटे को अब जो अपने पोते को छोड़ने नहीं जा सकते हैं स्कूल में, खुशवंत सिंह अब मोटर बस में जाता है। And she and he was taught English, science, music. और जो शहर के स्कूल में स्टूडेंट्स खुशवंत सिंह को ENGLISH, साइंस, म्यूजिक ये सारे सब्जेक्ट्स उसको पढ़ाए जाते हैं। उसको आर्किमिडीज प्रिंसिपल के बारे में, ठीक है, उसको ENGLISH के नए नए वर्ड्स सिखाए जाते हैं। तो जो दादी जी है स्टूडेंट्स, वो क्या है, मतलब शहर की एजुकेशन को पसंद नहीं करती हैं। वो ये चाहती थी कि शहरों में भी क्या है, जो स्क्रिप्चर्स वगैरह की क्या है टीचिंग होनी चाहिए। तो ग्रैंड मदर्स यू नो डिसअप्रूवल, दादी जी स्कूल की जो एजुकेशन से, जो शहर की जो एजुकेशन है उससे खुश नहीं होती हैं, ठीक है। खासकर जब, जब ऑथर जो है खुशवंत सिंह आके बताता है कि उनको म्यूजिक वगैरह के लेसन्स दिए जा रहे हैं, ठीक है, तो दादी जी बिल्कुल खुश नहीं होती। क्यों? Because she considered music to be learn by low class people. दादी जी का मानना था कि जो म्यूजिक है वो सज्जन व्यक्तियों के लिए नहीं है, है ना। म्यूजिक जो गाने बजाने का काम किसका है? हैरलेट्स का है, वैश्याओं का है या बैगर्स का, भिखारियों का है। दादी जी का ये मानना था। इसीलिए जब दादी जी को पता चलता है कि उनके ग्रैंडसन को क्या है, म्यूजिक के लेसन दिए जा रहे हैं, तो वो इस चीज से बिल्कुल नाराज हो जाती हैं। She was also upset as religion based education is missing in English school. ये मैं आपको बता चुका हूँ स्टूडेंट्स, शहर के स्कूलों में रिलीजन बेस्ड एजुकेशन नहीं थी, इस वजह से दादी जी काफी अपसेट भी होती हैं। तो जब उनको पता चलता है कि भाई म्यूजिक वगैरह सिखा रहे हैं, तो she withdraws herself from the teaching of grandson and remains quiet. अब क्या है, दादी जी क्या है, अपने मतलब एक तरीके से अपने आप को विड्रॉ कर लेती हैं। अब ज्यादा ग्रैंडसन के साथ मिल, है ना, घुलती मिलती नहीं है या उसको सिखाती नहीं है, बिल्कुल चुप रहना पसंद करती हैं, क्योंकि जैसा वो चाहती थी शहर में कि इस तरीके से उनको ग्रैंडसन को टीच किया जाए, ये सारी बातें उनको पढ़ाई जाएँ। हमेशा दादी जी यू नो बहुत इंटरेस्ट लेती थी खुशवंत सिंह की स्टडीज में। खुशवंत सिंह जब भी स्कूल से आता था स्टूडेंट उससे पूछती थी कि आज स्कूल में आपको क्या करवाया। तो जो स्टूडेंट्स, लेकिन जब उसको पता चलता है कि इस टाइप की टीचिंग हो रही है यू नो सिटी के स्कूल में, तो जो है दादी जी अब नहीं चाहती उसकी हेल्प करना। और मोर ओवर स्टूडेंट्स एक और प्रॉब्लम थी दादी जी को, अब शहर में जो टीचिंग हो रही है स्टूडेंट्स वो ENGLISH मीडियम स्कूल्स में हो रही है, मतलब ENGLISH में सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो दादी जी ENGLISH में भी अपने यू नो ग्रैंडसन की हेल्प नहीं कर पा रही हैं। तो ये भी कुछ प्रॉब्लम्स थी जिस वजह से अब जो दादी जी हैं वो चुप रहना पसंद करती हैं, है ना। Now she starts feeding sparrows in the courtyard as there are no street dogs in the city. Students जब ये शहर में आ गए हैं तो शहर में क्या है, अब डॉग वगैरह इनको नजर नहीं आते। गाँव में थे तो गाँव में दादी जी को आदत थी यू नो कुत्तों को बासी रोटी खिलाने की, उनको खिलाने की। लेकिन जब ये शहर में आ गए हैं तो अब शहर में इनको कुत्ते मिल नहीं रहे हैं, इसलिए दादी जी क्या कर रही है स्टूडेंट्स, जो इनके आँगन में क्या है, जो यू नो स्पैरोज को इकट्ठा करती हैं और उनको वो क्या है खाना खिला रही हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरीके से जो है चल रहा है शहर के अंदर।
आगे देखते हैं क्या होता है स्टूडेंट्स। अब धीरे धीरे हम देख रहे हैं, you know गांव में थे तो बहुत स्ट्रांग इनके बीच में रिलेशनशिप था स्टूडेंट्स, ठीक है, दादी और पोता ही थे बस। लेकिन जब शहर में आ गए तो थोड़ा सा गैप आ गया, ठीक है। अब ये जो गैप है स्टूडेंट्स, ये जो डिस्टेंस है इनके बीच का, वो बढ़ता जा रहा है। ऑथर का आगे स्टूडेंट्स एडमिशन होता है यूनिवर्सिटी में, और यूनिवर्सिटी में जाके उनको एक सेपरेट रूम दे दिया जाता है। अब जो कॉमन लिंक उनके बीच का जो फ्रेंडशिप का था स्टूडेंट्स, ठीक है, वो क्या हो गया है, टूट गया है। दादी और पोते के बीच में जो रिलेशनशिप था, क्योंकि अभी तक देखो शहर में भी बेशक आ गए थे, लेकिन दोनों के दोनों सेम रूम में रह रहे थे, लेकिन अब क्या हो गया है, उनका जो फ्रेंडशिप का जो लिंक है वो टूट गया है, क्योंकि यूनिवर्सिटी चला गया है, वहां पर इसको अलग से कमरा मिल गया है। Grandmother accepts her seclusion, दादी जी ने अपना जो सेक्लूजन है, जो अकेलापन है, उसको क्या है, एक्सेप्ट कर लिया है। दादी जी ने एक्सेप्ट कर लिया। हमने बताया दादी जी चीजों के बारे में कंप्लेन नहीं करती हैं, जैसी भी लाइफ में परिस्थितियां आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनको फेस करती हैं, कभी कंप्लेन नहीं करती हैं। तो दादी जी ने अपना अकेलापन भी you know accept कर लिया। She sits for hours spinning the wheel, reciting prayers and feeding the sparrows. अब स्टूडेंट शहर में आने के बाद वो क्या है, अपना टाइम पास किस तरीके से कर रही है, हमेशा स्टूडेंट जो स्पिनिंग the wheel, जो उनका व्हील, जो हम कहते हैं ये चरखा, अपने चरखे को चलाती रहती हैं, सूत काटती रहती हैं स्टूडेंट्स, हमेशा बिजी रहती हैं प्रेयर्स में और स्पैरोज वगैरह को खाना खिलाती हैं। इस तरीके से ये शहर में अपना टाइम पास कर रही हैं। Author moves abroad for higher studies for five years. उसके बाद स्टूडेंट्स एक और थोड़ा सा गैप आता है। अब जो ऑथर है वो विदेश जाता है, khuswant singh को विदेश भेजा जाता है ताकि वो हायर स्टडीज वहां करके आए, ठीक है। तो जो उसकी दादी जी होती हैं वो बड़ी चिंतित होती हैं अपने पोते के बारे में, ठीक है। और जो पोता भी है वो भी अपनी दादी जी के बारे में चिंतित होता है। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स दादी जी ऑलरेडी काफी बूढ़ी हैं, तो उसको ये बात क्लियर नहीं है, उसको ऐसा लगता है कि मे बी पांच साल बहुत लंबा गैप है कि क्या पता जब तक वो वापस आए दादी जी जीवित बचे या ना बचे। Grandmothers you know bids farewell to the author at the railway station. जो दादी हैं वो रेलवे स्टेशन पे अपने पोते को छोड़ने आती हैं, kisses the author on the forehead, और दादी जी हैं वो khuswant singh को फोरहेड पे किस भी करती हैं। तो हमारे khuswant singh को लगता है कि शायद ये जो you know उसने उनका जो किस करना है, उसका जो मॉइस्ट इम्प्रिंट आया है, उसकी जो छाप आई है उनके फोरहेड पे, ठीक है, तो khuswant singh को शायद लगता है कि ये लास्ट फिजिकल कांटेक्ट है उनके और उनकी दादी जी के बीच में। लेकिन ऐसा नहीं होता। जब khuswant singh पांच साल बाद वापस लौटते हैं तो वो बड़े खुश हो जाते हैं दादी जी को रेलवे स्टेशन पर देख के, और देखते हैं कि दादी जी में तो कोई भी चेंज नहीं है, दादी जी आज भी वैसी ही लग रही हैं जैसे दादी जी पांच साल पहले लग रही थी। मतलब उसको तो लग रहा था क्या पता दादी जीवित बचे ना बचे, लेकिन दादी के अंदर कोई बदलाव नहीं आया स्टूडेंट्स। देखते हैं आगे क्या होता है।
अब स्टूडेंट्स, अब ये जो है जीवन की उनकी आखिरी स्टेज आ गई स्टूडेंट्स। अब जब पोता आता है तो जो हमारी दादी जी हैं वो पड़ोस की नेबरहुड की सभी औरतों को बुलाती हैं, इकट्ठा करती हैं and she sings songs of the home coming of the warriors. Students, पुराने जमाने में जब भी राजा महाराजा कोई युद्ध जीत के आते थे तो स्टूडेंट्स जो वहां की जो लेडीज होती थी वो क्या है, गाना गाया, गाना गा के उनका स्वागत करती थी। तो ऐसी दादी जी बड़ी खुश हैं अपने पोते के आने पर, ठीक है, और वो क्या है, पड़ोस पड़ोस की औरतों को इकट्ठा करती हैं और ठीक है ढोलक वगैरह पीटती हैं और you know enjoy करती हैं, गाना गाती हैं। और जो ऑथर की जो फ्रेंड फैमिली है वो क्या है, उनको रोकती है कि दादी जी अब तो रुक जाओ, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन हो जाएगा, ठीक है, तो उसको ज़बरदस्ती रोकना पड़ता है। इसी का रिजल्ट क्या होता है students, she falls ill the next morning. दादी जी अगली मॉर्निंग बीमार पड़ जाती हैं, ठीक है, डॉक्टर को बुलाया जाता है और डॉक्टर कहता है कि नहीं, टेंशन की कोई बात नहीं है, जो फीवर है वो चला जाएगा। लेकिन जब दादी से बात करते हैं तो दादी जी कहती हैं कि नहीं नहीं, she was sure of her approaching. Approaching मतलब होता है कमिंग नियर, ठीक है, तो दादी जी को अब यकीन है कि उनकी मौत नजदीक ही है, ठीक है, डॉक्टर कह रहा है ठीक हो जाएंगे, लेकिन दादी जी का मानना अलग है, ठीक है। और आगे दादी जी रिग्रेट करती हैं, पछताती हैं कि उन्होंने अपना जो जिंदगी का जो लास्ट टाइम है वेस्ट कर दिया। कहाँ वेस्ट किया था? गाने बजाने में, ठीक है ना, उन्होंने प्रे नहीं किया। तो अब वो क्या है, वो you know जब भी उनसे कोई बात करने की कोशिश करता है तो वो मना कर देती है, रिफ्यूज कर देती हैं कि अब मैं किसी से बात नहीं करूंगी, अब मुझे प्रेयर करने दो भाई, जीवन का मेरा आखिरी समय चल रहा है, मैं प्रे करना चाहती हूँ, ऐसा कहते हैं दादी जी, ठीक है। तो वो किसी से बात नहीं करती हैं और प्रे करने में प्रे करना शुरू कर देती हैं। She dies with prayer on her lips, और बेड पे लेटी लेटी स्टूडेंट्स वो प्रे कर रही हैं, हाथ में उनकी जो रोजरी है वो चल रही है, लेकिन वो you know pray करते करते दादी जी की डेथ हो जाती है और जो बीड्स ऑफ रोजरी है वो उनके हाथों से नीचे, माला जो छूट के नीचे गिर जाती है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से दादी जी को कोई पता नहीं चलता है, you know दादी जी का तो मानना था कि डेथ आ गई है, ठीक है, और इससे पहले कि भाई किसी कोई मतलब you know यकीन कर पाता, इसी से पहले दादी जी की जो है डेथ हो जाती है। तो स्टूडेंट्स जो हजारों की संख्या में जो डेली जो स्पैरोज आती हैं वो उस दिन भी आई हैं, वहीं पर फ्लोर पर बैठी हुई हैं फर्श पे। लेकिन उस दिन जो बर्ड्स हैं स्टूडेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स आ रहे हैं, ठीक है ना, तो इस उस दिन जो बर्ड्स हैं वो चिरप नहीं कर रही हैं, मतलब चहचहा रही नहीं रही हैं। जनरली क्या होता है जब ये बर्ड्स आती हैं स्टूडेंट्स तो पूरे आंगन में क्या है, चहचहाने की आवाज आती है, बिल्कुल जो कहते हैं ना बेडलैम, पागल खाना सा वो बना देती हैं, ऐसे चह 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 आवाज आती है। लेकिन उस दिन जो बर्ड्स हैं वो बैठी तो हुई हैं, हजारों की संख्या में बर्ड्स आई हुई हैं, लेकिन वो कुछ शोर नहीं कर रही हैं। His mother fetched some bread for them, जो, जो khuswant singh की जो मदर है वो जाती हैं उनके लिए कुछ कुछ ब्रेड्स वगैरह लेके आती हैं, उनके छोटे छोटे क्रम्स, क्रम्स होते हैं स्टूडेंट्स, छोटे छोटे ब्रेड के टुकड़े करती हैं जिस तरीके से दादी माँ करती थी, and threw it to them, और you know sparrows को की तरफ फेंक देती हैं। जो स्पैरोज है स्टूडेंट्स वो नोटिस भी नहीं करती ब्रेड्स को, ठीक है, मतलब आज स्पैरोज को भी पता है कि आज उनकी जो दादी माँ है, वो जो लेडी है जो डेली उनको फीड करती है, आज you know उसकी डेथ हो गई है, तो उसकी डेथ पर ये स्पैरोज है ये भी शोक प्रकट कर रही हैं, उसकी डेथ पे ये भी क्या है ट्रिब्यूट पे कर रही हैं।
When they carried his grandmother's corpse off, corpse होता है स्टूडेंट्स डेड बॉडी, ठीक है, जब यू नो दादी जी की डेड बॉडी को वहां से उठाया जाता है तो जो बर्ड्स हैं वो चुपचाप वहां से उड़ जाती हैं स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से हमने देखा कि बड़े यू नो इंसान तो यू नो मॉर्न कर ही रहे हैं, इंसान तो विलाप कर ही रहे हैं, इंसान तो शोक मना ही रहे हैं दादी जी की मौत का। ये स्पैरोज जो प्रकृति है स्टूडेंट्स, जो नेचर है, वो भी यू नो दादी जी की मौत का शोक प्रकट कर रही है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से ये हमारे चैप्टर में गिवन है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो स्टूडेंट्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है स्टूडेंट्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात स्टूडेंट्स, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सकता है शेयर कीजिए स्टूडेंट्स, ठीक है। बहुत जल्द मैं आपकी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपसे मिलूंगा स्टूडेंट्स, जब तक के लिए बाय बाय।